So hello guys, welcome to the episode number 11 of Indian ecom 2.0 series. आज के इस एपिसोड में मैं आपको बताने वाला हूं कि आपको स्टोर के ऊपर प्रोडक्ट कैसे डालने हैं और एट द सेम टाइम आपको प्रोडक्ट पेज को Optimize कैसे करना है, प्रॉपर डिस्क्रिप्शन, प्रॉपर इमेजेस कैसे डालने हैं जिससे आपको ज़्यादा से ज़्यादा सेल्स आए। तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना। अभी बाकी बिना टाइम वेस्ट किए सीधा चालू करता हूं मैं मेरे स्क्रीन के साथ में। लेकिन अगर से आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर दो और साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन बटन जरूर दबा के रख दो, जिससे आपको आगे वाले वीडियोस के आगे वाले एपिसोड्स के नोटिफिकेशंस आते रहे। बाकी गाइस बिना टाइम वेस्ट किए सीधा चालू करते हैं हमारे स्क्रीन के साथ।
सो गाइस आपके स्टोर में आपको प्रोडक्ट कैसे डालना है वो अभी हम देखने वाले हैं। तो उसके लिए आपको प्रोडक्ट्स में आना होगा और यहाँ पे Add Product के ऊपर क्लिक करना होगा, ठीक है। Add Product पे क्लिक करने के बाद में यहाँ पे आप प्रोडक्ट का नाम डाल सकते हो। तो मैं आपको एक एग्जाम्पल के लिए वही प्रोडक्ट डाल के दिखाता हूँ, ठीक है, विथ क्लॉथ्स। ओके, तो यहाँ पर ये हो गया। अभी इसके भी बात करेंगे कि यहाँ पर क्या क्या होता है। उसके पहले यहाँ पर हम आपको कुछ चीज़ें बता देता हूँ। तो यहाँ पे आपको इसको एक्टिव करना होगा। इसका मीनिंग ये है कि स्टोर पर ये प्रोडक्ट दिखेगा, एक्टिव होगा, ठीक है। और अगर से आप ड्राफ्ट रखते हो तो ये आपके इसमें रहेगा डैशबोर्ड में shopify के, लेकिन स्टोर के ऊपर दिखेगा नहीं लोगों को, तो इसलिए इसको एक्टिव करना होगा आपको। उसके बाद में आपको नीचे आना होगा, ये आपको डालने की ज़रूरत नहीं है, वेंडर डालने की ज़रूरत नहीं है। कलेक्शन में आ, आप कलेक्शन अलॉट कर सकते हो जो अपन ने कलेक्शन बना के रखे थे, ठीक है। एक दो या फिर तीनों करना है, आप तीनों कर दो, मैं यहाँ पे दो करके रखता हूँ एग्जाम्पल के लिए, ठीक है। उसके बाद में टैग्स डालने की ज़रूरत है नहीं, ओके। उसके बाद में हम डिस्क्रिप्शन भी डालना है, इमेजेस भी डालना है, वो भी आपको बताऊंगा। लेकिन उसके पहले नीचे आप प्राइस डाल दो। तो प्राइस आपको यहाँ पर डाल देंगे, लेट से मैं डालता हूँ पाँच सौ, ठीक है, या फिर फोर नाइन्टी नाइन या जो भी डालना है, चलो पाँच सौ डाल देता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर डालता हूँ सात सौ पचास, ठीक है। इसका मीनिंग क्या है वो भी आपको भी पता चलेगा, ठीक है। Charge taxes on this product को इसको आपको अनचेक कर देना है। उसके बाद में यहाँ पर कुछ डालने की ज़रूरत है नहीं, इसको आप ऑन कर दे। बाकी यहाँ पर आप अवेलेबल क्वांटिटी कितनी आपके पास प्रोडक्ट की अवेलेबल क्वांटिटी है, सौ, दो सौ, तीन सौ, आप वो भी डाल सकते हो। लेकिन आप इसको चेक करके ही रखो, मैं आपको रिकमेंड करूँगा। उसका मीनिंग ये है कि लेट से आपने यहाँ पे सौ डाल दिया, ठीक है, सो सौ ऑर्डर्स आ गए। उसके बाद में फिर जो आपकी तो इन्वेंटरी खत्म होगी ना, वैसे अगर से डैशबोर्ड के हिसाब से देख, देखा जाए तो। लेकिन इसका ये अगर से आप ऑन रखते हो तो उसके बाद में भी कंटिन्यू प्रोडक्ट सेल होते रहता है। लेकिन अगर से ये ऑन ना रखो और यहाँ पर सौ कर दो और फिर सौ ऑर्डर्स आ जाए आपको, तो उसके बाद में आपका ऑर्डर प्लेस नहीं हो सकेंगे किसी भी कस्टमर के और वहाँ पर सोल्ड आउट लिख के आ जाएगा। इसलिए मैं आपको रिकमेंड करूँगा ये जीरो भी रखा तो भी चल जाएगा, ठीक है, यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है। सिर्फ यहाँ पर continue selling when out of stock का ऑप्शन आप ऑन करके रख दो और ट्रैक क्वान्टिटी भी ऑन करके रख दो, ठीक है। यहाँ पर नीचे आपको कुछ और चीज़ें डालने की जरूरत है नहीं। अगर से आपके प्रोडक्ट में डिफरेंट डिफरेंट ऑप्शन है तो आप यहाँ से बना सकते हो, ठीक है। ऑप्शन नेम वगैरह, जैसे मैं अगर से यहाँ पे कलर बना लूँ, ठीक है, तो कलर में यहाँ पे मैं लेट से डाल देता हूँ ब्लू, ग्रीन, ठीक है, और ब्लैक एग्जाम्पल के लिए इसको मैं डन कर देता हूँ। तो इसके ये वेरिएंट भी बन गए, ठीक है। ऑटोमेटिक इसका रेट वगैरह मैं चेंज कर सकता हूँ, जो भी मुझे करना है, ठीक है। यहाँ से ये इस टाइप से आप कर सकते हो, या फिर यहाँ से आप इसको बल्क एडिट वगैरह भी कर सकते हो। सो इस टाइप से ये चेंजेस आप गाइस यहाँ पे कर सकते हो और वेरिएंट्स भी बना सकते हो प्रोडक्ट के। तो मैंने एग्जांपल के लिए आपको ये भी बता दिया बना के, ठीक है। अभी यहाँ पर डिस्क्रिप्शन वगैरह कैसे डालना है उसकी हम बात करेंगे, इमेजेस की बात करेंगे।
सो डिस्क्रिप्शन और इमेजेस आपको लेने कहाँ से है, तो जैसे ये मेरा प्रोडक्ट है गार्डनिंग ग्लोव्स विद क्लॉस, तो आपका जो भी प्रोडक्ट है ना उसको आपको न्यू टैब में जाके उसका नाम डालना है, ठीक है। जैसे मैं यहाँ पे डाल देता हूँ गार्डनिंग ग्लोव्स विद क्लॉस और उसके आगे आपको स्पेस देके shopify डालना है और उसको एंटर करना है। सो आपको बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट स्टोर दिखेंगे, इवन फ्लिपकार्ट और अमेजॉन के भी आपको लिंक दिखेंगे। तो आपको हर एक इसके ऊपर जाना है, ठीक है। और आपको यहाँ पे टॉप में shopify के ही लिंक्स दिखेंगे यूजुअली जो अदर स्टोर्स इस प्रोडक्ट को बेच रहे हैं। सो इसके ऊपर आपको जाना है, ठीक है, इन स्टोर्स के ऊपर आपके प्रोडक्ट का नाम डाल के shopify सर्च करने के बाद में फिर यहाँ पर देखो आप इस पर क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे भी कुछ ना कुछ इनकी इन्फॉर्मेशन मिल जाएंगी, वो आप उठा सकते हो, ठीक है, छोटी मोटी इन्फॉर्मेशन। फिर बेसिकली आप यहाँ से भी दूसरे स्टोर से भी इन्फॉर्मेशन कॉपी कर सकते हो, इमेजेस ले सकते हो अगर से आपको लेना है तो, ठीक है, यहाँ से भी आप ले सकते हो इमेजेस वगैरह, ये सब चीज़ें डिस्क्रिप्शन वगैरह। सो मैं आपको रिकमेंड क्या करूँगा ना कि यहाँ पे जो भी टॉप के जो भी साइट्स आते हैं ना आपको उनके ऊपर जाओ आप, ठीक है, और उनके डिस्क्रिप्शन देखो और थोड़ा थोड़ा डिस्क्रिप्शन हर एक साइट से उठा लो अपने स्टोर के लिए, ठीक है, और वो अपने स्टोर के ऊपर आप डाल सकते हो ईजिली। ओके, सो इस टाइप से आपको यहाँ से कुछ इमेजेस, कुछ ये इमेजेस वगैरह लेने हैं और डिस्क्रिप्शन वगैरह इनकी उठा लेने हैं। तो यहाँ पर मैं ये पहले तो ये सब चीज़ें क्लोज कर देता हूँ और मैंने कुछ डिस्क्रिप्शन वगैरह लेके रखा है, जैसे मैं एक आपको ये टैगलाइन लेनी है, ठीक है, ये टैगलाइन मैं यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा, इसको मैं सेंटर कर सकता हूँ, यहाँ से आप इसको सेंटर कर सकते हो। ओके, फिर नीचे आएंगे, फिर ये मैं कॉपी कर लेता हूँ, ये भी मैंने लेके रखा हुआ है, पेस्ट करूँगा, इसको भी हम सेंटर कर देंगे, सेंटर लाइन कर देंगे। इसके नीचे फिर मैं यूजुअली इमेज डालता हूँ, सो मैं यहाँ पे अपलोड अ फाइल करूँगा। सो ये एक इमेज मैंने स्टोर के अंदर डाल दी, ठीक है, इसको मैं इंसर्ट करूँगा। यहाँ पे आप देख सकते हो ये इमेज आ चुकी है, एक सेकेंड, हाँ देखो ये आ गई है, इसको क्लिक करके इसको भी हम सेंटर कर देंगे, ठीक है। इसके नीचे और इमेजेस हमको डालनी होती है यूजुअली, तो मैं इसको गैलरी में वापस जाऊंगा, अपलोड इमेज करूंगा और इस टाइप से आप स्टोर के ऊपर इमेजेस डाल सकते हो, जैसे मैं यहाँ पर ये डाल रहा हूँ, ठीक है। और जैसे मैंने बताया था आपको ये इमेजेस आपको केबीज़ में रखनी है, ओके, लाइक 200 के बी, 100 के बी या फिर मैक्सिमम 500 के बी, आपको कम साइज़ में इमेजेस रखनी है जिससे आपका ये पेज जल्दी से लोड हो जाए, ज़्यादा लोड होने में टाइम नहीं लेना चाहिए, ठीक है। इस टाइप से आपको इमेजेस वगैरह डालनी होती है। फिर अगर से आपको 2-3 इमेजेस के बाद में यहाँ पे नीचे कुछ बेनिफिट्स या फिर फीचर्स वगैरह प्रोडक्ट के हैं, जैसे इसके भी है, तो मैं ये कॉपी करूँगा, ठीक है, और यहाँ पर जाकर मैं इसको पेस्ट कर दूंगा, ओके। और इसको मैं सिलेक्ट करके इनको मैं बुलेट बना सकता हूँ, तो वो यहाँ से होता है, और ये कर दूंगा मैं, ठीक है, ये हो गया। फिर इसमें मैं हर एक चीज़ को इसको बोल्ड कर सकता हूँ अगर से मुझे करना है तो। सो इस टाइप से हम कर सकते हैं। फिर उसके बाद में हमें अगर से और इमेजेस डालनी है तो नीचे हम वापस से एंटर करके दो बार एंटर किया मैंने और यहाँ पे हम जाके अपलोड फाइल करेंगे और फिर और भी जो इमेजेस हमारे पास अवेलेबल है वो डालेंगे। सो प्रोडक्ट के जितने भी यूजफुल इमेजेस हैं वो आपको डाल देनी है, 5-6 इमेजेस स्टोर के ऊपर डाल दो, ठीक है। और इस टाइप से आपको यहाँ पे जाना है और इसको हम सेंट्रलाइज कर देंगे, ओके दैट्स इट, ये हो गया। इस टाइप से आपको इमेजेस डालनी है, तो इसको सेव कर देता हूँ मैं अभी के लिए। लेकिन ये हो गया डिस्क्रिप्शन इमेजेस, ठीक है, ये डिस्क्रिप्शन पेज में चले जाएंगी। आ, उसके अलावा अपने को थंबनेल इमेजेस भी डालनी है, तो उसके लिए ऐड इमेज पे मैं क्लिक करूंगा और वही इमेजेस मैं अभी के लिए यहाँ पे डाल देता हूँ।
ओके, इसको मैं यहाँ पे ओपन करूँगा और ये सारी इमेजेस अभी यहाँ पर आ जाएंगी। तो वो थंबनेल में आपको चार पांच इमेजेस डालनी है। थंबनेल इमेजेस का मीनिंग क्या होता है वो आपको अभी बता देता हूँ मैं, ठीक है। ये हो गया, अभी अपना ये प्रोडक्ट पेज पूरी तरह से रेडी हो गया, ठीक है। लेकिन ये प्रॉपरली ऑप्टिमाइज नहीं हुआ है, उसके बारे में भी मैं बात करने वाला हूँ। तो इसको पहले मैं व्यू कर लेता हूँ, ठीक है। व्यू करने के बाद में अभी आप स्टोर पे देख सकते हो, यहाँ पे प्राइस वगैरह सही दिख रही है। तो यहाँ पे आपने एक चीज़ देखी होगी कि मैंने सात, किधर गया वो, वन सेकेंड, रेट जो था ना वो 500 और 700 डाला था मैंने रेट, आपको याद होगा तो। सो उसका देखो चेंजेस यहाँ पर आ चुके हैं, 750 प्राइस कट होकर यहाँ पे 500 आ गया है, ठीक है। सो अभी वो वेरिएंट के अंदर चले गया है, यहाँ पर अंदर वो छुप गया होगा अभी, ठीक है। यहाँ से आप चेंज कर सकते हो और हर एक वेरिएंट का आप यहाँ पे इमेज भी डाल सकते हो, ठीक है। अगर से आपके पास ब्लू कलर का ग्लोज है तो ब्लू कलर का डाल दो, जो भी वेरिएंट की इमेज है यहाँ पे आप क्लिक क्लिक करके यहाँ पे इमेज को डाल सकते हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हो वेरियंट भी बन के आ चुकी है, ठीक है। जो भी मैं सिलेक्ट करूँगा वो कस्टमर परचेस कर सकता है। ओके, तो ये तो हो गया गाइस कि प्रोडक्ट को अपने स्टोर के ऊपर किस तरह से ऐड करना है करके, ठीक है। लेकिन अभी स्टोर के ऊपर प्रोडक्ट्स कितने डालने हैं और ऑप्टिमाइजेशन की भी बात कर लेते हैं। तो स्टोर में गाइस आपको तकरीबन 8 से 10 प्रोडक्ट्स डाल के रखने हैं, ठीक है। लेकिन ये 8 से 10 प्रोडक्ट का आपको हर एक प्रोडक्ट का आपको इतना लंबा लंबा डिस्क्रिप्शन वगैरह नहीं डालना है, आपको सिंपल एक दो लाइन का डिस्क्रिप्शन डाल दो और एक दो इमेजेस डाल दो, बस इतना ही आपको ये 8 से 10 प्रोडक्ट के साथ में करना है। बेसिकली ये जो 8-10 प्रोडक्ट होंगे ये होंगे सिर्फ फिलर प्रोडक्ट्स अपने, ठीक है। इसका अपने को कुछ भी लेना देना नहीं है और ना ही तो इस पर आपको सेल्स आने वाली है। बस आपको ये इसलिए डाल रहे हो आप स्टोर पे क्योंकि आपका स्टोर जो है वो थोड़ा सा भरा भरा दिखना चाहिए। सो 8-10 प्रोडक्ट डाल दो फिलर प्रोडक्ट्स, ठीक है। नॉर्मल कोई भी रैंडम dropshipping प्रोडक्ट उठाओ और उसको डाल दो, ठीक है। उसके बाद में गाइस आपको जो अपन ने विनिंग प्रोडक्ट रिसर्च मेथड देखी थी, ठीक है, पिछले कुछ वीडियोस के अंदर जो अपन ने विनिंग प्रोडक्ट रिसर्च देखा, सो उसमें से जो आप प्रोडक्ट फाइंड आउट करके निकालते हो, लेट से आपने 3 प्रोडक्ट फाइंड आउट करके निकाले तो उनको भी आपको स्टोर के ऊपर डालना है। पहले आपने 8-10 फिलर प्रोडक्ट डाल दिया और उसके बाद में आपको वो जो आप मार्केट में टेस्ट करने वाले हो विनिंग प्रोडक्ट जो आपने ढूंढ के निकाले हैं उसको भी अपने को Add Product करना है। लेकिन उसका जो डिस्क्रिप्शन होता है, उसका जो पूरा स्टाइल, पूरा जो लेआउट होता है, थोड़ा बहुत जो चेंजेस होते हैं, कितने रिव्यूज डालने चाहिए, कैसे उसको प्रॉपरली ऑप्टिमाइज करना चाहिए जिससे उस पर सेल आए उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट के ऊपर, वो भी आपको जानना होगा, ठीक है। तो उसके लिए मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ कि आपको जो प्रोडक्ट की आप मार्केटिंग करने वाले हो उसको आपको कैसे ऑप्टिमाइज करना है, उस टॉपिक के ऊपर मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ चैनल के ऊपर। तो यहाँ पर वो वीडियो का नाम है how to optimize Shopify product page for dropshipping, tips to increase Shopify conversion rate in Shopify. तो ये वीडियो आपको देखना होगा। इसका जो लिंक है यहाँ पर मैं आई बटन के ऊपर दे रहा हूँ, आप अभी के अभी जाइए और इस वीडियो को देखिए। ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर मैंने बहुत प्रॉपरली समझा के रखा है कि कैसे आपको प्रोडक्ट पेज को ऑप्टिमाइज करना चाहिए करके। और ये वो प्रोडक्ट होता है जिसको हम फेसबुक के ऊपर मार्केटिंग करने वाले हैं, इसलिए जो प्रोडक्ट आप फेसबुक पर मार्केटिंग करने वाले हैं उसको आपको प्रॉपरली ऑप्टिमाइज करना ही पड़ता है, तभी आपको सेल्स आते हैं, नहीं तो आपको सेल्स आने के बहुत कम चांसेस हो जाते हैं या फिर बहुत कम सेल्स आते हैं। तो अभी कभी जाइए उस वीडियो को देखिए। और इस वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही गाइस, I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। बाकी इस वीडियो का जो लिंक है वो मैं आई बटन में दे रहा हूँ, अभी जाके आप क्लिक कर सकते हो, आई बटन के ऊपर क्लिक कर लीजिए और वीडियो देख लीजिए।